So hey guys welcome back to the new video और आज हम बात करने वाले हैं कुछ ऐसी ट्विन सिलेंडर बाइक के बारे में जो कि साल 2023 में इंडियन मार्केट में लॉन्च होने वाली है। और इन सभी बाइक्स का जो लॉन्च है गाइस वो कंफर्म हो चुका है कि अब ये वाली जो बाइक है वो इंडिया के अंदर आने वाली है। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि वो कौन सी कौन सी बाइक है जो कि साल 2023 में लॉन्च होने वाली है। और ये सभी बाइक्स काफी पावरफुल ट्विन सिलेंडर इंजन के साथ आती है। तो दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। तो चलिए दोस्तों बिना आपका समय गवाए वीडियो करते हैं जल्दी से शुरू। तो यहाँ पर बात करते हैं हमारी लिस्ट की पहली बाइक के बारे में, तो वो होने वाली है यामा आर सेवन। और यामा इंडिया इस बाइक को बहुत ही जल्दी लॉन्च करने वाला और अभी हाल ही में यामा के सीईओ ने इस बाइक के लॉन्च को कंफर्म किया। बात करें इस बाइक के इंडिया के अंदर प्राइस की, तो इस बाइक के इंडिया के अंदर कम से कम 10 लाख के आसपास का एक्स प्राइस होने वाला है। और ये वाली बाइक फरवरी या मार्च के महीने में इंडियन मार्केट में हमें देखने को मिलेगी। बात करते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में, तो दोस्तों यहाँ पर आपको इस बाइक में 689 सीसी twin cylinder four stroke four valve liquid cooled engine आपको इस बाइक के अंदर देखने को मिल जाएगा। और ये जो इंजन है वो 73.4 पीएस के आसपास की मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करेगा। और दोस्तों यहाँ पर आपको उस बाइक से 67 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों आपको उस बाइक में मिलेगा सिक्स स्पीड गियर बॉक्स। यहाँ पर बात करें माइलेज फिगर के बारे में, तो दोस्तों आप इस बाइक से 25 किलोमीटर पर लीटर के आसपास की जो माइलेज है वो आसानी से गेन कर लोगे। और वहीं अगर बात करें इस बाइक की टॉप स्पीड के बारे में, तो इस बाइक की 230 किलोमीटर पर आवर के आसपास की जो मैक्सिमम टॉप स्पीड है वो होने वाली है। और यहाँ पर बात करते हैं इस बाइक के कुछ की फीचर के बारे में, तो यहाँ पर आपको उस बाइक में मिलेगा dual channel ABS, USG fork suspension, TFT console, traction control और ऐसे काफी सारी फीचर आपको इस बाइक के अंदर देखने को मिलने वाले हैं। तो दोस्तों इस बाइक के लॉन्च होने का कौन कौन वेट करा है, तो ये चीज आप हमें प्लीज comment करके बताइएगा। यहाँ पर बात करते हैं हमारी लिस्ट की सेकंड बाइक के बारे में, तो वो होने वाली है रॉयल इनफील्ड सुपर मीटियोर 650। और अभी हाल ही में इस बाइक को इंडियन मार्केट में टेस्टिंग के दौरान स्पोर्ट किया गया था। यहाँ पर इस बाइक का जो एक्चुअल प्राइस वो हमें साढ़े तीन लाख के आसपास का देखने को मिलेगा। और ये वाली जो बाइक है वो मार्च 2023 में लॉन्च हो सकती है। और यहाँ पर बात करते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में, तो दोस्तों यहाँ पर आपको इस बाइक में 648 CC parallel twin cylinder four stroke air and oil cooled engine आपको इस बाइक के अंदर देखने को मिलेगा। और ये जो इंजन है वो 47 पीएस के आसपास की मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करेगा। और यहाँ पर दोस्तों आपको बाइक से 52.3 न्यूटन मीटर के आसपास का मैक्सिमम टॉर्क आपको इस बाइक से देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों आपको इस बाइक में सिक्स स्पीड गियर बॉक्स मिलेगा और 15.7 लीटर का यहाँ पर आपको फ्यूल टैंक इस बाइक में देखने को मिलने वाला है। बात करते हैं इस बाइक के कुछ की फीचर के बारे में, तो यहाँ पर दोस्तों आपको राउंड शेप में कंसोल मिलेगा, यूएसजी फॉक्स सस्पेंशन मिलेंगे, ड्यूल चैनल एबीएस मिलेगा, राइडिंग मोड्स आपको इस बाइक के अंदर देखने को मिलेंगे। और इसके अलावा यहाँ पर दोस्तों आपको इस बाइक में फ्रंट और रियर में एलईडी लाइट का सेटअप आपको इस बाइक में देखने को मिलने वाला है।
यहाँ पर बात की जाए हमारी लिस्ट की थर्ड बाइक के बारे में तो वो होने वाली है 2023 की कावासाकी Z650 और अभी हाल ही में इस बाइक के 2000 वेरिएंट को काफ़ी सारे कंट्री में कावासाकी लॉन्च कर चुकी है और फाइनल 2023 में कावासाकी इंडिया इस बाइक के 2023 के वर्जन को लॉन्च करेगी। तो यहाँ पर इस बाइक का जो एक्सपेक्टेड एक्शन प्राइस है वो होने वाला है साढ़े छह लाख के आसपास और ये वाली बाइक जो है वो मार्च 2023 में लॉन्च होने वाली है। बात करते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में तो दोस्तों यहाँ पर आपको उस बाइक में six forty nine CC twin cylinder four stroke four valve liquid cooled engine आपको उस बाइक के अंदर देखने को मिलेगा और ये जो इंजन है वो 67.3 पीएस के आसपास की मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करेगा। और यहाँ पर दोस्तों आपको उस बाइक से 64 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिलेगा। बात करें इस बाइक के लुक के बारे में तो उस बाइक के जो लुक है वो काफ़ी खतरनाक हमें देखने को मिलती है। और यहाँ पर दोस्तों आपको उस बाइक के अंदर टीएफटी कंसोल मिलता है, ड्यूल चैनल एबीएस मिलता है, काफ़ी बड़े लुक आपको उस बाइक के देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर साल 2023 में कावासाकी इंडिया इस बाइक को न्यू कलर स्कीम और काफ़ी सारे न्यू फीचर के साथ लॉन्च करने वाला है। जैसे कि दोस्तों साल 2023 में इस बाइक में हमें multi level traction control system देखने को मिलेगा, जो कि बाइक की स्टेबिलिटी को काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज कर देता है। यहाँ पर बात करें हमारी लिस्ट की फोर्थ बाइक के बारे में तो वो होने वाली है बजाज ट्विनर। और यहाँ पर इस बाइक का जो एक्शन प्राइस है वो हमें दो लाख के आसपास देखने को मिलेगा। बात करते हैं इस बाइक की लॉन्च डेट के बारे में तो यहाँ पर जून 2023 के आसपास बजाज ऑटो इस बाइक को इंडिया के अंदर लॉन्च कर सकता है। और यहाँ पर दोस्तों आपको उस बाइक के अंदर 300 CC twin cylinder liquid cooled engine देखने को मिलेगा और आपको इस इंजन से 32 पीएस के आसपास की मैक्सिमम पावर देखने को मिलेगी और 28 न्यूटन मीटर का आपको उस बाइक से मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिलेगा। और यहाँ पर दोस्तों आपको उस बाइक में सिक्स स्पीड गियर बॉक्स मिलेगा और 14 लीटर का फ्यूल टैंक यहाँ पर आपको उस बाइक से देखने को मिलने वाला है। बाकी इस बाइक के लुक कैसी होने वाले वो तो रिवील नहीं हुई है, बट जैसे दोस्तों उस बाइक के बारे में कोई भी न्यूज़ आती है तो वो आपको इस चैनल के ऊपर सबसे पहले देखने को मिल जाएगी। यहाँ पर बात की जाए हमारी लिस्ट की फिफ्थ बाइक के बारे में तो वो होने वाली है हीरो एक्सट्रीम 300S और ये वाली बाइक अभी लद्दाख के अंदर टेस्टिंग के दौरान स्पोर्ट हुई है और ये हीरो मोटोकॉर्प की तरफ़ से एक upcoming twin cylinder bike हो सकती है। यहाँ पर दोस्तों इस बाइक का जो एक्चुअल प्राइस है वो हमें तीन लाख के आसपास देखने को मिलेगा और सितंबर 2023 में इस बाइक को हीरो मोटोकॉर्प इंडिया के अंदर लॉन्च करने वाला है। यहाँ पर दोस्तों अगर बात करें इस बाइक के इंजन के बारे में तो आपको इस बाइक के अंदर 300 hundred CC twin cylinder four stroke oil cooled engine आपको उस बाइक के अंदर देखने को मिल सकता है, जो कि 28 पीएस के आसपास की पावर प्रोड्यूस करेगा। और यहाँ पर दोस्तों आपको उस बाइक से 32 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिलने वाला है। यहाँ पर दोस्तों आपको उस बाइक में सिक्स स्पीड गियर बॉक्स मिलेगा और 12 लीटर के आसपास का फ्यूल टैंक देखने को मिल सकता है। और बात करें लुक्स के बारे में तो उस बाइक की जो लुक है वो अभी रिवील नहीं हुई है, बट यहाँ पर दोस्तों हमें काफ़ी बल्कर लुक इस बाइक की देखने को मिलेगी। बात करते हैं हमारी लिस्ट की छठी और आखिरी बाइक के बारे में तो वो होने वाली है होंडा C B five hundred F और इस बाइक का 4.5 लाख के आसपास का एक्शन प्राइस हमें इंडिया के अंदर देखने को मिल सकता है। बात करते हैं लॉन्च डेट के बारे में तो अक्टूबर 2023 में होंडा इंडिया इस बाइक को इंडिया के अंदर लॉन्च करने वाला है और यहाँ पर इंडियन मार्केट में ये वाली जो बाइक है वो हमें दो कलर में देखने को मिलेगी। बात करते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में तो दोस्तों आपको इस बाइक में फोर CC twin cylinder four stroke four valve liquid cool engine देखने को मिलेगा। और ये जो इंजन है, वो 46.9 पीएस के आसपास की मैक्सिमम पावर प्रोड्यूस करता है। और यहाँ पर दोस्तों आपको 43 न्यूटन मीटर का मैक्सिमम टॉर्क इस बाइक से देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों आपको सिक्स स्पीड गियर बॉक्स मिलेगा और 15.7 लीटर का फ्यूल टैंक यहाँ पर आपको उस बाइक के अंदर देखने को मिल जाता है। बाकी अगर बात करें इस बाइक के लुक्स के बारे में तो मेरे को पर्सनली इस बाइक की लुक काफ़ी बढ़िया लगी। और दोस्तों आपको इस लिस्ट में से कौन सी बाइक बढ़िया लगी और आप किस बाइक के लॉन्च होने का वेट करें तो ये चीज़ आप हमें प्लीज़ comment करके बताना। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।